तो हेलो, नमस्ते, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पीडीएफ के लिए आप इस जगह पे आ सकते हो, टेलीग्राम पे, English at the rate dean sir, ठीक है। और वीडियो को शेयर करना ना भूलना। एक बार वीडियो जब देख लेना तो वीडियो को शेयर कर देना, और जब भी मतलब आपको लगे वीडियो सही है, वीडियो अच्छा है, तो वीडियो को शेयर कर देना। 2500 प्लस idioms की मैं बात कर रहा हूँ, बट मुझे लग रहा है कि मैं 3000 4000 करा ले जाऊँगा सेशन ख़त्म होते होते। मतलब जब ये सेशन पूरा मैं क्लोज़ करूँगा तो उस समय तक काफ़ी idioms हो चुके होंगे, बट I think कि इतने तो कम से कम होंगे ही होंगे, ठीक है। अगर आप बिगिनर हो, सीजीएल प्री की भी प्रिपरेशन कर रहे हो तो भी आपके लिए सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगर आप मेंस के लिए हो तो आप एक रिवीजन के तौर पे प्रीवियस ईयर के जितने भी idioms होंगे इस सेशन में आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। और हर सेशन के आखिरी में मैं आपको नए idioms दूंगा। चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। वीडियो को शेयर करना ना भूलना। देखो पहले हमारे पास ऑल थम्स। देखो ऑल थम्स का मतलब होता है ऑकवर्ड होना, किसी काम को करने में बेढंगा होना। जैसे मान लो आपसे मैंने कहा मेरे लिए खाना निकाल दो, आप खाना निकाल रहे थे तो कहीं किधर चावल गिर रहा था, कहीं किधर सब्जी गिर रहा था, तो ये इस समय आप काम करने में क्या हो, बेढंगे हो आप, मतलब आपका हाथ काम नहीं कर रहा है। मैंने आपसे कहा टाई बांध दो, आप टाई सही से नहीं बांध पा रहे हो, that is called all thumbs. काम करने में ऑकवर्ड होना, क्लमजी होना, बेढंगा होना। अल्मा मैटर, अल्मा मैटर का मतलब होता है वो स्कूल, वो कॉलेज जहाँ पढ़ाई के लिए गए थे, है ना, तो that is called alma mater. Alter ego, alter का मतलब होता है पलटना, है ना। मतलब मान लो मैं कह दूं कि कोई भी बात, कोई भी बात, ये जो फैक्ट है ना, इसको एल्टर नहीं कर सकती, तो इसको पलट नहीं सकती, इसको झुठला नहीं सकती, इसको आ, मतलब कम नहीं कर सकती, इस सेंस में। एल्टर ईगो का मतलब होता है एकदम बिल्कुल आप ही के जैसा कोई और है। जैसे आप हो और आपका एक दोस्त है, बहुत ही जिगरी, बहुत ही खास दोस्त है, बिल्कुल आप ही के जैसे है, है वो अलग लेकिन है आप ही के जैसे, ठीक है ना। तो आप उसको बोलोगे he is my alter ego. समझ में आ गया? चलो नेक्स्ट देखो, an eye for an eye, ये तो बहुत ही आसान है, जैसे को तैसा, टिट फॉर टैट बोलते हो, है ना। संस्कृत में आपने पढ़ा होगा बचपन में, सठे प्रति साठ्यम, ऐसे करके कोई चैप्टर था। तो an eye for an eye का मतलब जैसे को तैसा। फिर है एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, अभी कल हमने पढ़ा था लास्ट सेशन में, बोन टू पिक, याद होगा, a bone to pick, a bone to pick का मतलब एक ऐसा विवाद जिसको निपटाना हो। फिर होता है a bone of contention, a bone of contention का मतलब होता है झगड़े की जड़, बिल्कुल वही है apple of discord. Apple of discord का मतलब होता है झगड़े की जड़। फिर है apple of one's eye, apple of one's eye का मतलब होता है आंखों का प्यारा होना। आंखों का प्यारा होना का मतलब जैसे सुशांत सिंह राजपूत थे तो he was apple of his father's eye, ठीक है ना, he was the apple of his father's eye, आंखों का प्यारा होना। Be in apple pie order, apple pie order का मतलब एकदम बहुत ही नीट क्लीन अरेंज्ड ऑर्डर में होना, बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड ऑर्डर में होना। कोई भी चीज़, जैसे मान लो आपने किताबें रख रखी हैं, बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड ऑर्डर में, बहुत ही क्लीन है वहाँ पे सब कुछ, तो that is called be in apple pie order, they are in apple pie order, बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड वे में सब कुछ रखा हुआ है। कमेंट बॉक्स में स्पिक एंड स्पेन का मतलब लिखकर बताओ।
चलो कमेंट बॉक्स में स्पिक एंड स्पेन का मतलब लिख बताओ। आर्म चेयर क्रिटिक, अब इस आर्म चेयर को समझना, आमतौर पर ये एडजेक्टिव के लिए यूज किया जाता है, हालांकि ये नाउन भी है। यानी कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ दोस्तों, ये जो आर्म चेयर है ये नाउन और एडजेक्टिव दोनों तरह से यूज किया जाता है, समझना। नाउन मतलब वो कुर्सी जो हत्थे वाली होती है, दोनों तरफ आप हाथ रख सकते हो, तो वो आर्म चेयर है। एडजेक्टिव का मतलब हो गया कि कोई भी व्यक्ति जिसको मतलब कोई नॉलेज नहीं है, वो सिर्फ इधर उधर की बातों से ज्ञान ले लेता है, तो आप उसके लिए यूज करोगे एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के तौर पे आर्म चेयर, ठीक है। जैसे मान लो मैंने बोल दिया ये आर्म चेयर ट्रेवलर है, मतलब इसने कहीं भी ट्रेवलिंग नहीं की है, जितनी भी ट्रेवलिंग की नॉलेज है इसको इधर उधर से इसने ले रखी है, तो आर्म चेयर ट्रेवलर। ये आर्म चेयर रीडर है, मतलब इसको रीडिंग की कोई भी नॉलेज नहीं है, इसने इधर उधर से रीडिंग की नॉलेज ले रखी है। उसी तरह से आर्म चेयर क्रिटिक का मतलब हो गया जिसको पर्सनली कोई नॉलेज नहीं है, मतलब वो केवल बहाना करता है कि उसके पास बहुत सारा नॉलेज है, बट प्रैक्टिकली उसको कोई नॉलेज नहीं है, that is called arm chair critic. फिर अगला है armed to the teeth. United State और चाइना में जब लड़ाई होने जा रही थी तो उस टाइम के पास, उस टाइम पे दोनों देशों के पास पूरे हथियार थे, तो they were armed to teeth. They were armed to teeth का मतलब हो गया वो पूरी तरह से हथियारों से लैस थे, उनके पास बहुत सारे हथियार थे, तो they were armed to teeth. Around the clock, around the clock का मतलब एकदम लगातार 24 घंटे, कोई भी काम अगर आप अराउंड द क्लॉक कर रहे हो तो इसका मतलब 24 घंटे दिन रात एक कर देते हो कंटिन्यूअसली बिना रुके, that is called around the clock. Comment box में डे इन डे आउट का मतलब बताओ, डे इन डे आउट का मतलब कमेंट बॉक्स में बताओ। चलो एरो इन द क्विवर, पहले तो इस क्विवर मतलब समझना, क्विवर का मतलब होता है शेक करना, कांपना, डर से जब कांपते हो तो क्विवर करते हो, ठीक है। जब ये नाउन होता है तो इसका मतलब होता है तरकश, जिसमें से आप तीर निकालते हो ना, पीछे टंगा होता है वो, तो वो होता है क्विवर, तरकश। एरो इन द क्विवर का मतलब आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, उनमें से एक, आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, आप कोई एक ऑप्शन यूज कर सकते हो, that is called arrow in the quiver. Next हमारे पास as daft as a brush, as a brush. Daft का मतलब क्या होता है? मूर्ख। डोंट बी सो डाफ्ट, इतने मूर्ख मत बनो, क्या कर रहे हो ये, है ना, ये तुम्हें नहीं करना चाहिए, शुड नॉट डू दिस, मतलब डोंट बी सो डाफ्ट, तो इतने मूर्ख मत बनो। I am not as daft as a brush, मैं इतना मूर्ख नहीं जितना आप समझ रहे हो। As daft as a brush का मतलब एकदम मूर्ख। एज द क्रो फ्लाइज, मान लो ये कोई जगह ए है और फिर ये कोई जगह बी है, उनके बीच की डिस्टेंस को बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में ली जाती है, तो that is called as the crow flies in a straight lines, बिल्कुल सीधी रेखा में, that is called as the crow flies. अगला है एट अ लॉस। कई बार ये क्वेश्चन, ये जो एट अ लॉस इडियम है वो आपके एरर में आता है, ठीक है ना, जानबूझ के इसमें से ए हटा देगा तो ये गलत हो जाएगा, एट अ लॉस, ठीक है ना। एट लॉस बोलेगा गलत, एट अ लॉस ही होता है। एट अ लॉस का मतलब होता है you are confused, you are perplexed, you don't know what to do, है ना, मतलब आपको नहीं पता है कि आपको क्या करना है, that is called at a loss. तो एट अ लॉस का मतलब कंफ्यूज्ड, आपको पता नहीं आपको क्या करना है। एट अ स्टोन्स थ्रो, बिल्कुल थोड़ी दूरी पर, ये ए और बी है और केवल एक स्टोन की दूरी पर है, एक स्टोन फेंकने की दूरी पे है, तो एट अ स्टोन्स थ्रो मतलब थोड़ी दूरी पर। चलो एक बार पूरा देख लो।
ऑल थम्स काम करने में बेढंगा। अभी लास्ट सेशन में हमने पढ़ा था stand out like a sore thumb. Comment box में इसका मतलब बताओ तो, stand out like a sore thumb, comment box में इसका मतलब बताओ। तो ऑल थम्स काम करने में बेढंगा, अल्मा मैटर वो स्कूल वो कॉलेज जहां पढ़ाई के लिए जाते हो, एल्टर ईगो बिल्कुल आप ही के जैसा, आप नहीं हो, आप ही के जैसा, आपका बहुत खास जिगरी दोस्त है, बिल्कुल आप ही की तरह है, तो he is your alter ego. An eye for an eye, tit for tat, जैसे को तैसा। एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, झगड़े की जड़। ये जो रिमोट है ना, ये मेरे और मेरे बहन के बीच एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड का काम करता है, मतलब झगड़े की जड़ का। Apple of one's eye, Sushant Singh Rajput was the apple of his father's eye. Be in apple pie order, बिल्कुल सुव्यवस्थित, नीट, क्लीन और अरेंज्ड वे में रखा होना। मैंने कहा था कमेंट बॉक्स में स्पिक एंड स्पेन का मतलब लिखकर बता देना, ठीक है। अगला है आर्म चेयर क्रिटिक। तो मैंने इस आर्म चेयर को समझाया कि ये आर्म चेयर नाउन भी है, आर्म चेयर एडजेक्टिव है। नाउन में मतलब कुर्सी हो जाएगा, एडजेक्टिव मतलब आप किसी भी पर्सन के लिए आर्म चेयर लगा सकते हो, इसका मतलब होगा कि उसको पर्सनली कोई एक्सपीरियंस नहीं है, उसने केवल इधर उधर से वो नॉलेज ले रखी है। इसी वजह से आर्म चेयर क्रिटिक का मतलब हो जाएगा आलोचना करने वाला वो व्यक्ति जिसको खुद का कोई नॉलेज नहीं है, उसने इधर उधर से नॉलेज ले रखी है। जैसे मैं अभी इससे पहले किसी चैनल पे पढ़ा रहा था, तो वहां मुझसे कई बार वहां के इंग्लिश के टीचर ने कहा कि यार क्या कर रहे हो आप, कितनी मेहनत करते हो, इधर उधर से कॉपी पेस्ट कर लो और पढ़ा दो, है ना। मतलब खुद तो उन्होंने कोई ज्ञान लिया नहीं कहीं से, दूसरों को भी वही बता रहे हो कि यही चीज करके किसी तरह से काम चला लो, है ना। ये स्मार्ट माइंड होता है, आप इधर से कॉपी करो उधर से कॉपी करो और फिर वहां पे ले जाके बोल दो, तो ये सही नहीं है। That is not कल कि मतलब आप सही ज्ञान दे रहे हो, सही नॉलेज दे रहे हो, सही चीज बता रहे हो। तो वो क्या था, आर्म चेयर था, है ना। आर्म चेयर आप किसी भी पर्सन के लिए लगा सकते हो। नेक्स्ट है arm to the teeth. China और यूनाइटेड स्टेट में जब लड़ाई हो रही थी तो they were armed to the teeth, हथियारों से लैस। अराउंड द क्लॉक, अगर आपको कुछ बनना है तो you have to work hard around the clock, तो आपको पूरे दिन रात मतलब हर समय आपको मेहनत करना पड़ेगा। कमेंट बॉक्स में डे इन डे आउट का मतलब लिखकर बताओ। Arrow in the quiver, quiver का मतलब होता है शेक करना, मतलब एक तरह से कांपना, है ना, ट्रेम्बल करना, ठीक है। तो arrow in the quiver, quiver मतलब नाउन फॉर्म में तरकश होता है। एरो इन द क्विवर आपके तरकश में एक ऐसा तीर जो आपको सफलता दिला दे, जो आपको सफल बना दे। तो आपके बहुत सारे ऑप्शन है, उनमें से एक option that is called arrow in the quiver. Daft का मतलब होता है एकदम मूर्ख, as daft as a brush, मैं उतना नहीं हूं जितना आप समझ रहे हो, I am not as daft as a brush, मतलब मैं इतना मूर्ख नहीं हूं। एज द क्रो फ्लाइज, मैंने कहा एक ए है एक बी है, बिल्कुल इनके बीच की जो स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस होगी that is called as the crow flies. At a loss, बिल्कुल confused, don't know what to do. At a stone's throw, at a stone's throw मतलब थोड़ी दूरी पर। क्लियर है सभी को? अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहा हो तो वीडियो को शेयर करना ना भूलो और वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर अपना वैल्यूएबल कमेंट्स दे देना कि सर मुझे इस तरह के सेशन चाहिए, ठीक है। आ जाओ, तो ये वो है जो आपका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, आपको पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम पे, है ना। इमेज फॉर्म में भी मैं वहाँ पे भेज दूंगा उसको, तो एक बार आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो, बाकी आपको पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। सारे इडियम है। चलो आगे देखो, एट आर्म्स लेंथ, बिल्कुल एक हाथ की दूरी पर, जब आप किसी को अवॉइड करते हो कि मतलब जितना हो सके आप दूर रहो मुझसे, that is called at arm's length, एक हाथ की दूरी पर। एट क्रॉस पर्पजेज, जब भी हमारे और आपके विचार एक साथ नहीं मिल रहे होंगे तो we will be at cross purposes. At cross purposes का मतलब होता है विचारों का मेल ना खाना, एक तरह से आ, मतलब डिसएग्रीमेंट वाली स्थिति जो होती है that is called at cross purpose. Be at daggers drawn, बिल्कुल फिर से वही देखो काफी हद तक उसी से मिलता जुलता आइडिया में। बी एट डैगर्स ड्रॉन का मतलब होता है बिल्कुल लड़ने को तैयार है ना, बिल्कुल आपस में जो है शत्रुता वाली जो स्थिति है that is called be at daggers drawn. खंजर, डैगर का मतलब होता है खंजर और ड्रॉ का मतलब होता है खींचना, तो डैगर्स ड्रॉन इससे आप मतलब बना सकते हो कि बी एट डैगर्स ड्रॉन का मतलब कि आप दोनों के बीच जो है स्थिति वो सही नहीं है, आप लड़ने को तैयार हो, बिल्कुल एक दूसरे को मारने को तैयार हो, तो that is called you will be at daggers drawn. ठीक है, अगला है एट लार्ज। एट लार्ज का मतलब होता है कानून की पकड़ से बाहर, एब्सकॉन्डर जो आप बोलते हैं ना, एब्सकॉन्डर फरार, तो that is called at large. एक और होता है on the run, comment box में लिखकर बताओ, on the run comment box में इसका मतलब लिखकर बताओ। ठीक है, तो एट लार्ज का मतलब हो गया कानून की पकड़ से बाहर। बी एट लॉगर हेड्स, फिर से वही आ गया, अगर दो टीमें, दो पर्सन, दो ऑर्गेनाइजेशन, दो कंट्री, दो स्टेट्स, ये लोग एट लॉगर हेड्स हैं तो ये डिसएग्रीमेंट वाली स्थिति में है, ये एक दूसरे को देखने को तैयार नहीं है, बिल्कुल वही डैगर्स ड्रॉन और क्रॉस पर्पस वाली सिचुएशन में। क्लियर है। अगला है एट अ लूज एंड, चलो इसको समझ लो थोड़ा सा। देखो एक वर्ड होता है लूज एंड्स। लूज एंड्स का मतलब होता है जैसे आप कोई काम करते हो उसमें बहुत सारी चीजें अभी बची रह गई हैं करने को, तो that is called loose ends. मुझे बहुत सारे लूज एंड्स हैं अभी इसको पूरा करने को, तो बहुत सारी लूज एंड्स हैं मतलब बहुत सारे काम बचे हुए हैं पूरा करने को। ध्यान से समझना, ये लूज एंड्स नाउन है और मैं क्या कह रहा हूं कि लूज एंड्स का मतलब वो हुआ कि अगर किसी काम को आप करने जा रहे हो तो बहुत सारी चीजें बची रह जाती है, मान लो अभी फिनिश नहीं हुई है, तो वो सारी चीजें बोली जाएंगी लूज एंड्स। अब मैंने लिखा हुआ है at a loose end. At a loose end का मतलब आप बिल्कुल कुछ नहीं है आपके पास करने को, आप खाली बैठे हो, आपके पास कोई रोजगार नहीं है, है ना, तो that is called at a loose end. अगर आप एट अ लूज एंड पे हो तो मेरे पास चले आओ, मेरी हेल्प कर दो, मतलब अगर आप कुछ नहीं कर रहे हो तो मेरे पास चले आओ, मेरी हेल्प कर दो, that is called at a loose end. Clear हो गया। चलो अगला है एट ऑड्स, इसको भी समझो, बहुत अच्छा है। एक वर्ड होता है ऑड। ऑड का मतलब बहुत ही स्ट्रेंज, कितना ऑड है ना इस टाइम पे उसके यहाँ जाना, दोपहर के टाइम पे किसी के घर नहीं जाना चाहिए, ठीक है, बिना बताए किसी के घर नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ऑड लगता है यार किसी के घर जाना इस तरह से, ठीक है। तो ये ऑड का मतलब हो गया स्ट्रेंज और अनएक्सपेक्टेड, इस तरह का कुछ। लेकिन मैंने क्या लिख रखा है, ऑड्स, ये अलग वर्ड है। ऑड्स का मतलब क्या होता है, ऑड्स का मतलब होता है किसी चीज के होने की प्रोबेबिलिटी, कि मतलब वो कितना है। जैसे मान लो मैं कह रहा हूं ऑड्स मेरे फेवर में है, मतलब चांसेस बहुत ज्यादा है कि मैं सफल होऊंगा। ऑड्स मेरे अगेंस्ट है, मतलब प्रोबेबिलिटी मेरे खिलाफ है, मतलब बहुत चांसेस है कि मैं क्या हो जाऊंगा, फेल हो जाऊंगा। समझ में आया? अगर आप बोल रहे हो ऑड्स मेरे फेवर में है तो मतलब आपके चांसेस आपकी तरफ है, ऑड्स आपके अगेंस्ट हैं तो वो चांसेस आपके खिलाफ है।
एट ऑड्स का मतलब वही डिसएग्रीमेंट वाली स्थिति, एट क्रॉस पर्पज वाली स्थिति। क्लियर? तो एट ऑड्स क्लियर हो गया। एट रैंडम, मान लो एकदम से आप दोपहर में सो के उठे और किताब उठाई और पढ़ना, कोई एक पन्ना खोल दिया, बिल्कुल बीच का एक पन्ना खोल दिया, तो ये कैसा डिसीजन था? एट रैंडम। आपने उस पर कुछ भी नहीं देखा कि इसका क्या कंसिक्वेंसेज होगा, इसका फ्यूचर में क्या परिणाम है, कुछ नहीं, आपने इसे खोल दिया। बैंक में जब लुटेरे चोरी करने जाते हैं तो कई बार उन्होंने ऐसे ही एट रैंडम फायरिंग करते हैं। एट रैंडम मतलब कोई कॉन्सिक्वेंस का उन्हें पता नहीं है, है ना, ऐसी फायरिंग कर दी केवल कि सब लोग झुक जाएं, सब लोग रुक जाएं, मतलब कोई उन्हें परेशान ना करे, डिस्टर्ब ना करे। तो दैट इज कॉल्ड, इस सेंस में आप यूज करते हो एट रैंडम, बिना सोचे, फ्यूचर के प्लान के बारे में बिना सोचे अगर कोई काम हो रहा है, that is called at random. At sea, अभी आपने पढ़ा था ना at a loss. At a loss का मतलब बिल्कुल confused, perplexed, you don't know what to do, है ना, between the horns of dilemma, है ना, बिल्कुल दुविधा वाली स्थिति में, तो वही है एट सी। एट सी का मतलब confused, not knowing what to do next. Clear? चलो अगला है at sixes and sevens. Sixes and sevens का मतलब होता है, याद करो बचपन में घर से जब भी मम्मी आपकी कहीं बाहर जाती थी, मान लो मार्केट के लिए जा रही हो, तो बोलती थी बेटा बिल्कुल बदमाशी ना करना किसी भी प्रकार की, घर में मैं जब वापस आऊँ तो शिकायत नहीं होनी चाहिए मुझे। पता चला वो घर में वापस आ रही हैं और आपने तकिया इधर फेंक रखा है, चद्दर उधर गिरा हुआ है और अलमारी के शीशे में जो है थोड़ी सी दरार आ गई है, ये सब हो रहा है। तो उस टाइम पे जो स्थिति हो जाती थी क्या हो जाती थी, एट सिक्सेज एंड सेवेंस। आप दोनों भाई, तीनों भाई, जो भी भाई बहन होते थे, लड़ाई कर करके वो सब कुछ इधर उधर कर देते थे, बिल्कुल तितर बितर। तो that is called at sixes and sevens. और अगर ऑर्गेनाइज्ड वे में लाना है तो अभी हमने पढ़ा एप्पल पाई ऑर्डर। अगला हमारे पास एट स्नेल पेस। सर आप तो बड़ी धीमी गति से पढ़ा रहे हो सर, इस गति से तो हम पढ़ेंगे तो हमारे चार सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार ईडियम होने में एक डेढ़ महीना, दो महीना लग जाएगा। तो कोई बात नहीं, एक दो महीना लगेगा, बट ये इडियम्स अगर आप मेरी क्लासेस ले रहे हो तो कभी आपको भूलेंगे नहीं। भले ही एट अ स्नेल पेस है तो क्या होगा, स्नेल पेस का मतलब होगा बहुत ही धीमी गति से। At the drop of your hat, तो at the drop of a hat का मतलब क्या हो गया, बहुत ही तुरंत, इमीडिएटली, एकदम तुरंत। एकदम तुरंत तो मैं कुछ सोल्यूशन लेकर आ नहीं सकता। At the drop of a hat का मतलब हो गया कि एकदम तुरंत, तो कोई तुरंत तो मैं एकदम सोल्यूशन लेके आ नहीं सकता। कितनी देर में पहुंचोगे, इमीडिएटली। आप ऐसे बोलते हो ना इमीडिएटली, इमीडिएटली मतलब at the drop of your hat. अगला है at the end of your tether. तो जरा इस वर्ड को समझो, टेथर, जो टेथर लिखा हुआ है ना, इसका मतलब होता है रस्सी से बांधना। जैसे गाय को आप बांधते हो ना, या आपने कुत्ते को बांधते होगे तो आप देखते हो कि एक रस्सी से उसको गले में पट्टे लगा के ऐसे बांध देते हो, तो वो होता है एट द टेथर, मतलब रस्सी से बांधना, या फिर वो रस्सी को भी बोल सकते हो tether. At the end of your tether का मतलब होता है एकदम बिल्कुल आखिरी सीमा तक, जब बर्दाश्त की जो आखिरी सीमा सीमा होती है बर्दाश्त की, that is called at the end of your tether. मान लो आप बहुत थके हो, बिल्कुल आपके अब बर्दाश्त से क्षमता से बाहर हो चुकी है सारी चीजें, तो उस समय आप यूज करोगे I am at the end of my tether, मतलब अब मैं और बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा, ये मेरी सहन शक्ति की आखिरी सीमा है। That is called at the end of your tether.
एट द फर्स्ट ब्लश, बिल्कुल पहली नजर में। सर पहली नजर में मुझे ये क्लास जम गई है और अब मुझे पता है कि इस क्लास के थ्रू मैं बहुत सारी चीजें सीख सकता हूँ। तो एट द first blush, आपने एक गाना भी सुना होगा, रेस मूवी आई थी ना पहली नजर में, तो वो वही था, एट द फर्स्ट ब्लश, पहली नजर में। ब्लश का मतलब होता है शर्म से लाल हो जाना, बिल्कुल गाल आपके टमाटर जैसे लाल हो जाए तो दैट इज कॉल्ड ब्लश करना। एट वंस विट्स एंड, अब ये देखो ये बड़ा प्यारा आइडिया है। विट का मतलब समझो जरा, और फिर एक मतलब होता है विट्स। देखो विट का मतलब होता है ना, जब आप बोलने में चतुराई दिखाते हो ना, that is called sharp wit, quick wit, है ना, बीरबल टाइप का। और जो आपकी एबिलिटी होती है, जो बुद्धिमत्ता होती है सोचने की, थिंक करने की, दैट इज कॉल्ड विट्स। फिर से सुनो, विट का मतलब होता है जब आप क्लेवर रिप्लाई करते हो, क्लेवर राइटिंग कुछ दिखाते हो, तो उस समय आप यूज करोगे विट, ठीक है ना। ये अनकाउंटेबल होता है और ये विट्स प्लूरल होता है। इस विट्स का मतलब होता है आपकी बुद्धिमत्ता, आपकी इंटेलिजेंस। तो एट योर विट्स एंड का मतलब हो गया आपकी बुद्धिमत्ता के अंत तक। इट मींस आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है, you are at a loss, you are at sea, you don't know what to do next, what is your next move. मतलब आप उसको डिसाइड करने में बहुत ही हेजिटेट कर रहे हो, आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है, that is called at your wits end. Clear है? एक बार फिर से देख लो। एट आर्म्स लेंथ थोड़ी दूरी पर, एट क्रॉस पर्पस मतलब विचारों में मतभेद, एट डैगर्स ड्रॉन बिल्कुल यही, at large on the run मतलब कानून की पकड़ से बाहर, at large, be at loggerheads फिर से वापस वही, at cross purpose, at a loose end, इसके लिए मैंने लूज एंड्स भी समझाया, और एट अ लूज एंड आपके पास कोई जॉब नहीं है, आप बिल्कुल बेकार बैठे हो, तो at a loose end. At odds, इसमें भी मैंने ऑड भी बताया और ऑड्स भी बताया। बी एट ऑड्स का मतलब हो गया कि आपके विचारों में क्या है, मतभेद है। एट रैंडम बिना सोचे समझे कोई काम हो रहा है, at random. At sea, at a loss, confused, perplexed, at your wits end, at sixes and sevens बिल्कुल तितर बितर, कोई भी चीज क्लियर ऑर्गेनाइज्ड नहीं है, सब इधर उधर फैला हुआ है। एट स्नेल पेस धीमी गति से, at the drop of your hat तुरंत, at the end of your tether, मैंने टेथर वर्ड को समझाया कि वो रस्सी से जो बांधा जाता है तो बांधने को ही वो टेथर यूज करते हैं, ठीक है ना। At the end of your tether, tether noun form में रस्सी भी होता है। At the end of your tether का मतलब हो गया सहन शक्ति की अंतिम सीमा तक। एट द फर्स्ट ब्लश पहली नजर में। क्लियर? चलो, तो ये स्क्रीनशॉट आप लेना चाहो तो ले सकते हो, ये सारे इडियम्स हैं, एक बार स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो, बाकी पीडीएफ आपको मिल जाएगा। वीडियो को शेयर करना ना भूलना। आ जाओ नेक्स्ट। अब ये कुछ नए इडियम है जो आपको सीखने चाहिए, जो आपको जानने चाहिए। ले डाउन योर आर्म्स, ये देखो आर्म होता है एक तो, एक तो आर्म होता है और एक आर्म्स होता है। आर्म्स का मतलब होता है हथियार, तो ले डाउन मतलब रखना, क्या रखना, योर आर्म्स मतलब stop fighting. Lay down your arms का मतलब हो गया हथियार रख दो, ठीक है ना। Lay down your arms, arm और आर्म्स ये दोनों में अंतर है। आर्म का मतलब हो गया हाथ, आपकी बाजू, और आर्म्स का मतलब हो गया हथियार, ठीक है ना। अभी हमने पढ़ा था ना आर्म टू द टिथ, हथियारों से लैस, पूरी तरह से हथियारों से भरे हुए। ले डाउन योर आर्म्स का मतलब हो गया अपने हथियार नीचे रख दो। फिर हमारा On the loose, on the loose का मतलब फरार, बिल्कुल एब्सकॉन्डर टाइप का है ना, कोई जानवर है, कोई इंसान है, कोई भी है, उनके लिए आप यूज कर सकते हो। They are on the loose means वो कि कैद से बाहर है, है ना, जेल से बाहर है, किसी कैप्चर सिचुएशन में थे, किसी कॉन्फाइंड स्पेस में थे, वहाँ से गायब है। ऑड्स एंड एंड्स, मान लो मैंने अपना कमरा यहाँ से खाली करके दूसरी जगह शिफ्ट किया, तो एक बार मैं पूरा सामान लेकर चला गया, फिर भी दो पेन रह गया, है ना, एक कंघी रह गई, ठीक है, एक, एक कीरिंग रह गई, ऐसी छोटी छोटी कई सारी चीज़ें रह गई, उन सबको बोलोगे ऑड्स एंड एंड्स। समझ में आया? छोटी छोटी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें ना हो, that is called odds and ends. समझ में आ गया आपको? ऑड्स एंड एंड्स का मतलब जब कोई कमरा आपने खाली किया तो उसके बाद जो बची खुची थोड़ी बहुत चीज़ें रह गई, कोई दो चार कागज रह गए, है ना, एक शीशा रह गया, तो ये बोला जाता है ऑड्स एंड एंड्स। अगला है हमारे पास over and over the odds. अभी मैंने ऑड भी बताया था, फिर ऑड्स भी बताया था, है ना, दोनों बताया था। Over the odds, over the odds का मतलब जो अमाउंट है उससे ज़्यादा अमाउंट पे करना, है ना, मोर देन मनी, मतलब जितना मनी उसमें आपने सोचा था उससे ज़्यादा पे करना। जैसे मैं कह रहा हूँ इस कार के लिए ना पच्चीस हजार कीमत है इस समय, but I know they will pay more over the odds, they will pay over the odds for it. इसका मतलब वे इससे ज़्यादा पे कर देंगे, अट्ठाईस, तीस या बत्तीस जो भी पे कर दें। फिर से सुनो, ओवर the odds का मतलब होता है वो अमाउंट ऑफ मनी जो फिक्स हो उससे ज़्यादा का पैसा, है ना, जितनी उसकी वर्थ हो उससे ज़्यादा, that is called over the odds. और मैंने बताया आपके पास एक साइकिल थी, उसका दाम अभी दो हज़ार रुपये था, लेकिन आप अपने भाई से कह रहे हो मुझे पता है, I know they will pay over the odds for it, मतलब ये लोग दो हज़ार से ज़्यादा पे कर देंगे इसके लिए। क्लोक एंड डैगर का मतलब होता है कोई भी ऑपरेशन, ये एडजेक्टिव की तरह यूज होता है, ठीक है ना। मान लो कोई ऑपरेशन हुआ, है ना, मैंने कहा कैसा ऑपरेशन, तो आपने कहा sir cloak and dagger operation. तो क्लोक एंड डैगर ऑपरेशन का मतलब बहुत ही मिस्टीरियस, किसी को पता नहीं इसके बारे में, इस तरह के ऑपरेशन को आप बोलोगे क्लॉक एंड डैगर ऑपरेशन। समझ में आया क्लॉक एंड डैगर। अगला है throw your hat into the ring. Throw your hat into the ring का मतलब हो गया जब आप बोलते हो कि अब मैं चुनाव लड़ने जा रहा हूं, मैं कोई कंपटीशन में लड़ने जा रहा हूं, it means you just put out your hat and throw into the ring. तो आप उसको क्या करते हैं, थ्रो इनटू the ring. मान लो आप अपना हैट निकालते हो और फेंक दिए वहां पे, तो इसका मतलब आप ऐलान कर रहे हो कि मैं इस युद्ध में, मैं इस कंपटीशन में, मैं इस इलेक्शन में लड़ने जा रहा हूं। तो throw your hat into the ring. Pull a rabbit out of the hat, एकदम से कोई सोल्यूशन लेकर आना, किसी समस्या के लिए कोई समाधान एकदम सरप्राइजली लेकर चले आना, बिल्कुल सरप्राइज कर देना, that is called pull a rabbit out of the hat. तो pull a rabbit out of the hat का मतलब होता है एकदम से कोई सोल्यूशन लेकर आना। देखो, lay down your arms to stop fighting, अपने हथियार रख देना। On the loose, having escaped from somewhere, free. Odds and ends, small items that are not valuable. Over the odds, more money than you would normally expect. Cloak and dagger operation है तो something that involves mystery and secrecy. Pull a rabbit out of the hat to suddenly produce something as a solution to a problem, एकदम सडनली प्रोड्यूस करना। सर ये समस्या का रहा समाधान, ये रहा मेरे पास सोल्यूशन, है ना।
Throw your hat into the ring to announce officially that you are going to compete in an election, a competition. Clear हो गया? उम्मीद है कि आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर आपको सेशन पसंद आया होना तो वीडियो को शेयर जरूर कर देना। आज के लिए इतना ही है, नेक्स्ट सेशन में फिर मिलेंगे। अच्छा, एक दो बातें और हैं छोटी मोटी, वो ये है कि मैं बहुत सारी चीज़ें नहीं करा पा रहा हूँ। मुझे वोकैब वाला भी सेशन रिकॉर्ड करना होता है, फिर ये भी रिकॉर्ड करना होता है, मैं न्यूज़पेपर रीडिंग भी चाहता हूँ, मैं बहुत सारी चीज़ें चाह रहा हूँ, बट मैनेज नहीं हो पा रहा है टाइम की वजह से। तो मैं जितना कुछ भी हो सकता है मैं कर रहा हूँ। आप प्लीज़, मैं चाहूँगा कि मुझे मतलब आपके पास कोई शिकायत ना रहे, बट फिर भी अगर कुछ चीज़ें ऊपर नीचे हो जा रही हैं तो उसके लिए सॉरी। जितना कुछ हो सकता है मेरा प्रयास जितनी सारी चीज़ों को देने का है वो मैं दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो इन सब चीज़ों का ख्याल रखिएगा। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।